नमस्ते आप सभी को, कैसे हैं आप सब? Welcome back to the channel the Greener Grass by Gunjan Tyagi. आज की ये वीडियो मेरी जितनी आज तक मैंने वीडियोस बनाई हैं उन सबसे बिल्कुल अलग होने वाली है। रीज़न बिहाइंड थोड़ी सी स्पूकी होगी, थोड़ी सी क्रीपी होगी, थोड़ा सा आपको स्केयर करेगी, but it's a beautiful story, ज़रूर सुनना, लास्ट तक बने रहना। ओके, तो आप लोग में से बहुत पूछते हो कि law of attraction की जर्नी मैंने कैसे शुरू की। law of attraction ना मैं, आप, हम सब बचपन से करते आए हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है हम अननोइंगली करते थे, अब बड़े होके हमें समझ आ गई है कि क्या है law of attraction. जब बड़े हो जाते हैं ना तो हमारे दिमाग में क्वेश्चंस ज़्यादा आने लगते हैं, व्हाट, व्हेन, हाउ, तो उसमें हम law of attraction से दूर हो जाते हैं। जब छोटे थे हर एक चीज़ बिना सोचे समझे कर देते थे और रिज़ल्ट बेहतरीन मिलते थे और बहुत क्विक मिलते थे। तो आज की जो ये मेरी वीडियो है ना, बेसिकली मैं इसमें ये बताऊंगी कि how I started, मैं witchcraft से कैसे जुड़ गई। ठीक है, तो सबसे पहला जो मेरा एनकाउंटर था Energies के साथ, वो मैं आपको बहुत बैक ले जाती हूँ जब मैं हार्डली पाँच या छः साल की थी। ये मेरे माइंड में ये मेमोरी बिल्कुल क्लियर है। क्या था कि my father is in a government job, तो बड़े बड़े हाउसेस मिलते थे, आगे भी पूरा गार्डन होता था, पीछे भी गोरिया, वे वर ह्यूज हाउसेस, और एक कमरा दूसरे कमरे से बहुत डिस्टेंस पे होता था। तो मैं और मेरी सिस्टर हम दोनों अपना रूम शेयर करते थे। तो क्या हुआ कि एक नाइट जब हम सो रहे थे तो मेरी बीच में मिडल ऑफ द नाइट आँख खुलती है और मैं जो हमारे रूम का डोर है ना, रूम का जो दरवाज़ा है, उस पर एक ऐसी Energy देखती हूँ जिसने वाइट कलर के कपड़े पहने हुए हैं, जिसे हम अचकन कहते हैं। अगर आपको पता हो, हमारे ग्रैंडफादर्स हमारे वो लोग पहनते थे और बहुत ही हैंडसम लगते थे उसमें। तो उस Energy ने वो कपड़े पहने हुए पूरा वाइट, और उन्होंने कैप लगा रखी है जिसे नेहरू कैप कहा जाता है। मैंने वो पूरा उनको अच्छे से ऊपर से नीचे देखा और मैं फिर सो गई। एक्चुअली में मैंने अपने ग्रैंडफादर को कभी नहीं देखा था। When I was eight months old वो एक्सपायर हो गए थे। बट जब मैंने ये बात अभी पंद्रह साल कुछ पहले मम्मा से ऐसी शेयर कर रही थी, बता रही थी, तो मम्मा ने मुझे बोला कि हाँ, तुम्हारे ग्रैंडफादर ऐसे ही एग्जैक्टली रेडी होते थे। तो उस नाइट वो जो Energy थी वो मेरे ग्रैंडफादर थे, वो हम सबसे मिलने आए थे। पता है क्यों? क्योंकि मेरी सिस्टर को भी उनका ड्रीम आया था, मेरे फादर को भी उनका ड्रीम आया था, तो वो हम सबको देखने आए थे, मिलने आए थे हम सबसे। ये था मेरा पहला एनकाउंटर जो एक बहुत ही पॉजिटिव Energy के साथ था और जिन्होंने हमें बहुत सारी ब्लेसिंग्स दी। अब बात करते हैं दूसरे की, तो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, 2009 में आते हैं।
2009 में मैं वैसे ना प्रोफेशनली मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, तो यहाँ मैं आपको बताऊँगी कि कैसे मैं witchcraft के इस ब्यूटीफुल वर्ल्ड में एंटर कर गई। तो आ, मैं हैदराबाद में जॉब करती थी। आफ्टर मैरिज मैं हुई बैंगलोर शिफ्ट, और जब मैं बैंगलोर शिफ्ट हुई तो I got married in December 2009 और जनवरी 2010 में हमने एक अपने लिए घर ख़रीदा था, एक अपार्टमेंट अपने लिए ख़रीदा था। तो it was a newly constructed building. हम पहले थे जो उसमें शिफ्ट हो रहे थे, मतलब मेरा मतलब और फैमिलीज़ रह रही हैं, पर जो हमारा घर था उसमें हम पहले पहले लोग थे जाने के लिए। तो क्या हुआ ना कि आफ्टर उसमें शिफ्ट होने के टू वीक्स बाद ही हम लोगों को एक अपॉर्चुनिटी घूमने का मौका मिला पुडुचेरी, जो पौंडीचेरी है, वहाँ हम गए थे। और जो पौंडीचेरी घूम चुके हो आपको पता है कि वहाँ हमारा श्री अरबिंदो घोष जी का आश्रम है, बहुत ब्यूटीफुल बुक्स मिलती हैं। और मेरे ये मेरे अंदर ये कीड़ा है कि जहाँ जाओ ना और कुछ ख़रीदो मत ख़रीदो, उस जगह से मैं बुक्स ज़रूर ख़रीदती हूँ। तो वहाँ से मैंने बहुत सारी बुक्स ली, लेकिन बाहर ना एक बहुत ओल्ड अंकल आंटी की शॉप थी, जो वो फ्रेंच वालों का मार्केट है ना, वहाँ पे उस शॉप से मैंने अपनी पहली witchcraft की बुक ख़रीदी थी, जिसका कुछ टाइटल ना विक्का विक्कन टेक्निक्स कुछ ऐसे करके था। राइटर वाइटर मुझे कुछ नहीं याद है। तो वो मेरी पहली बुक थी और वो बुक मेरे पास अब क्यों नहीं है वो भी आपको स्टोरी में आगे पता चलेगा, तो ध्यान से सुनना। तो वो मेरी पहली बुक थी। जैसे ही मैंने वो बुक खरीदी ना, I got so obsessed with the book कि मेरे दिमाग में आ गया मुझे पढ़ के ख़त्म करनी है। वैसे भी मैं कोई भी बुक ना हार्डली मैं टू वीक्स लगाती हूँ ख़त्म करने में, लेकिन एक अजीब सा मुझे ऑब्सेशन हो गया कि नहीं मुझे बुक ख़त्म करनी है। And my husband was like कि घूमते फिरते हैं, बुक तो तुम पढ़ते रहना, वहाँ जाके पढ़ लेना बैंगलोर। बट पता नहीं क्यों मुझे बस वो पढ़नी थी, बट वो पूरा नहीं हो पाया, मैं वहाँ नहीं पढ़ी। बट हाँ मैंने स्टार्ट कर दिया था, जिसमें उन्होंने विक्का से इंट्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया था होना, ठीक है। तो जब हम बैंगलोर वापस आए तो क्या हुआ कि आ, मेरी उस टाइम जॉब नहीं थी, आई वॉज एट होम, क्योंकि हैदराबाद से जब मैंने शिफ्ट किया था तो मैं वहाँ से अपनी क्विट करके जॉब आई थी और मैं यहाँ सर्च कर रही थी बैंगलोर में जॉब। तो I used to be alone at home. तो जब जो मेरे हेल्पर्स थे वो जब काम करके चले जाते थे ना, तो मुझे घर में ना साउंड आते थे, लाइक किचन में कुछ गिर गया, या ऐसे आते थे कि जो बंद ड्रॉअर है उसमें कुछ गिरा है, ठीक है, किसी ने हल्के से नॉक किया, ऐसे साउंड्स आते थे। और मेरे जो मेरी एक फुल टाइम जो मेरे साथ हेल्पर होती थी वो हार्डली मुझे एक दो घंटे के लिए ही ऐसा होता था कि I am alone at home. जब वो अपने बच्चे को स्कूल से पिकअप या कुछ करने जाती थी, उस टाइम में ही वो मुझे साउंड्स आती थी। और एक यूनिक बात पता है क्या है, मैं कभी डरती नहीं थी, I was never scared. मैं मतलब साइंटिफिकली सोचती थी, अच्छा वो ऐसे रख गई होगी, वो गिर गया होगा, कोई बात नहीं। बट यहाँ पर एक यूनिक चीज़ हुई, क्योंकि हमने घर खरीदा था तो जो मेरी एल्डर सिस्टर हैं उन्होंने एक बहुत ब्यूटीफुल सी नेम प्लेट बनाकर हम लोगों को गिफ्ट की थी, मेरी और मेरे हस्बैंड की। तो मैं अपनी चीज़ों को लेके ना बहुत बहुत ध्यान देती हूँ, मतलब कि मेरी चीज़ें टूटे ना, मैं बहुत कॉशियस रहती हूँ उन्हें संभाल के रखने में, स्पेशली जो मुझे गिफ्ट्स देते हैं उसके लिए। तो हमारे घर में एक बहुत बड़ी ओपन फ्रेंच विंडो थी, तो नेक्स्ट डे कारपेंटर आने वाला था उसको फिक्स करने के लिए। तो मैंने ना वो फ्रेंच विंडो के नीचे फ्लोर से ऊपर तक सिक्स इंचेस का डिफरेंस होगा, मैंने वो नीचे उस पर रख दी थी विंडो के नीचे, और बिल्कुल फ्लैट रखी थी कि वो गिरे ना, ये सोच के। वो नाइट में जब मैं और मेरे हस्बैंड सो रहे थे तो अराउंड वन थर्टी वो नेम प्लेट गिर जाती है नीचे और वो बिल्कुल टूट जाती है, मतलब सब अल्फ़ाबेट सब कुछ उसमें टूट जाते हैं। और ये मेरा और मेरे हस्बैंड का बहुत टाइम तक आर्ग्यूमेंट हुआ। उन्होंने मुझे बोला कि तुमने इसे स्लैंटिंग रख दिया होगा इसलिए स्लिप हो गई होगी, but I was very sure कि मैंने इसे बिल्कुल ठीक रखा था। उस दिन मुझे पहली बार रियलाइज़ हुआ कि नहीं, समथिंग इज़ देयर जो मुझे कुछ कहना चाह रहे हैं या कुछ है कि ये मेरी नेम प्लेट टूट गई। अब जब नेक्स्ट डे मेरे हस्बैंड ऑफिस जाते हैं, he calls me from there और वो मुझे बोलते हैं कि it's a very unique thing, लेकिन मैं उस टीम में भी नहीं हूँ, लेकिन मुझे कहा जा रहा है कि मुझे अब्रॉड जाना है कोई प्रोजेक्ट के लिए, एंड इसमें एक और यूनिक चीज़ ये है कि दे आर इंसिस्टिंग कि तुम मेरे साथ ही जाओगी। जनरली क्या होता है कि हस्बैंड पहले जाते हैं, after some time companies wife का वीज़ा वगैरह लगा के करती हैं, but they are insisting that you should go together. I was also surprise कि ये कैसे, क्योंकि अभी हमें मूव करे ही हार्डली वन मंथ ही हुआ था, बट इट्स ओके। तो मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है चलते हैं, नो प्रॉब्लम। तो हम दोनों ने अपना प्रोसेस स्टार्ट हो गया, हमारा सारा डॉक्यूमेंटेशन वगैरह स्टार्ट हो गया। अब इसी मीन वाइल में वी डिसाइडेड कि भाई जो हमारा इम्पोर्टेंट सामान है वो तो हम अपने साथ ले ही जाएंगे और बाकी कुछ सामान हमें जो हमारा नेटिव है वहाँ तक पहुँचा देते हैं, बाकी हम इस घर को रेंट पे उठा देते हैं। तो ये सोच के हमने अपना जो मेन हमारा सामान फर्नीचर था वो एक रूम में बंद किया, बाकी जो टू थ्री बेडरूम्स थे उस अपार्टमेंट के वो हमने वो हमारे घर के हमने सोचा वो रेंट पे ऐसे दे देते हैं। अब यहाँ मैं एक यूनिक चीज़ कहूँगी कि मेरे सैटरडे संडे में और मेरे हस्बैंड साथ में होते थे, उन्हें कभी कोई साउंड्स नहीं आते थे। उस पर्टिकुलर टाइम में भी कभी कोई साउंड मुझे ही नहीं आता था, उन्हें क्या आएगा। सैटरडे संडे बिल्कुल शांत होता था घर, लेकिन वीक डेज़ में व्हेन आई एम अलोन तो कहीं से कुछ आवाज़, कहीं से कुछ आवाज़, कुछ ना कुछ आती ही रहती थी। फिर जब टेनेंट्स उसमें आए, हम लोग मीनवाइल उस टाइम इंडिया ही थे, अपने नेटिव प्लेस थे, हार्डली टाइम था सेवन एट डेज़ का। तो मैंने ऐसे ही पूछा कि यू आर कंफर्टेबल, उन्होंने बहुत उससे कहा comfortable, yes it's a beautiful house ये सब। मैंने कहा ओके ठीक है, मतलब किसी को कभी कंप्लेन नहीं आई उस हाउस में, सिर्फ मुझे ही सुनाई आती थी। उसके बाद क्या हुआ कि हम लोग उस कंट्री अब्रॉड पहुंच गए। I know video थोड़ी सी लंबी है बट बियर विद मी, लंबी और ब्यूटीफुल स्टोरी भी है। तो हम जब वहाँ अब्रॉड पहुँच गए तो बहुत ही ब्यूटीफुल घर दिया गया हमें रहने के लिए। It's मेस्मराइजिंग था वो घर, ठीक है। मुझे उसकी पिक्चर्स मिली तो डाल दूँगी, बट वो घर मुझे मिला, हम लोगों को मिला, हस्बैंड वाइफ दोनों को। तो वहाँ पे भी यही हुआ कि ऑफिस जाते थे, मीनवाइल मैं घर में रहती थी। बट वहाँ ना घर वुड के बने होते हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, तो वैसे ही मुझे लगता है, और ना अंदर हीटर्स भी होते हैं सब कुछ, कि थोड़ा बहुत साउंड वहाँ आता ही रहता है। वुड के होते हैं ना, हमारी तरह नहीं होते ब्रिक्स वाले। तो मुझे लगा कि वैसा ही कुछ साउंड आ रहा है। ये चीज़ें दोबारा मेरे साथ स्टार्ट हो गई, मुझे साउंड्स आने लगे। एंड यू नो व्हाट, जो मैं सामान वहाँ ले गई थी उसमें जो मैं बुक्स ले गई थी उसमें मैं अपनी ये विकन वाली ये बुक भी लेके गई थी। जब मैं अनपैक कर रही थी, मैंने वो बुक्स अपनी शेल्फ़ पे लगाई, तो लगाते हुए सबसे रुक गया ना, जैसे मेरा हाथ उस बुक पे रुक गया और मैंने वो निकाल के I started reading the book. अब ना दूसरी कंट्रीज़ में ना स्प्रिंग टाइम जो होता है ना वो बहुत कम टाइम के लिए होता है, मतलब कि गुड वेदर। जहाँ हम गए थे वहाँ स्नो ही स्नो रहता था मोस्ट ऑफ द टाइम, तो बहुत ब्यूटीफुल वेदर था। तो मैं थोड़ा ना बाहर निकल के आ, उसको बुक में लेकर, हाथ में लेकर आई वॉज वॉकिंग आउटसाइड। जो मेरा नेक्स्ट घर से नेक्स्ट घर, मतलब एक घर छोड़ के एक घर पे एक बहुत ओल्ड आंटी रहती थी। शी वॉज वेरी फ्रेंडली, क्योंकि जब हम मूव कर रहे थे, जिस दिन फर्स्ट डे आए थे, तो बहुत स्माइल से उन्होंने, मतलब दूर थी बट उन्होंने देखा था, तो मैंने आ, देखा उन्हें। आई वॉज वॉकिंग, वॉक करते हुए अपने घर से ही शी केम कि मेरे पास वो बाहर आई। जनरली फॉरेन कंट्रीज़ में ऐसा नहीं होता है, ठीक है, बट वो आकर उन्होंने मुझसे बात बात करनी स्टार्ट की। तो मीन बातों बातों में उन्होंने मुझे ये कहा था कि एनीथिंग इज़ ट्रबलिंग यू. तो मैंने उन्हें वो इंसिडेंट्स बताया कि मुझे ऐसा लगता है कि something someone is trying to, क्योंकि किसी को नहीं सुनाई आती, मुझे ही सुनाई आती है, और मैंने कभी किसी चीज़ को देखा नहीं, लेकिन मुझे लगता है आई फील समथिंग। जब वो मुझसे बात कर रही थी ना, तो she was not looking at me, वो मेरे साइड में देख रही थी। You are getting my point कि जब कोई आपसे बात करता है तो वो आपके आँखों में आपकी तरफ देखता है, but she was looking at me. इधर देखती है जैसे कोई खड़ा है, फिर वो मुझे देखती है, ऐसे कर रही थी। जब दो लोगों से आप बात करते हो तो कैसे आप करते हो ना आइज़ अपनी, तो she was doing like this. तो उन्होंने मुझे कहा कि do you want some coffee, you want कि कॉफ़ी पीना है या, तो मैंने बोला no no, my husband is about to come, I am just going to prepare some food. तो फिर उन्होंने ना आ, जैसे मुझसे पूछा, देन साइड में उन्होंने बोला कम विद मी। उन्होंने मुझे नहीं देखा बट साइड में देखते हुए बोला कम विद मी। तो मैंने बोला नो नो एक्चुअली मेरे हस्बैंड आने वाले हैं, मैं अंदर अभी जाऊंगी, I am prepare करूँगी। मेरी ये बात ख़त्म भी नहीं हुई थी, शी टर्नड और वो चली गई, वो अपने घर की तरफ शी मूव्ड। तो मैंने भी सोचा, मैंने कहा ओके फ़ाइन, ठीक है। फिर उसके बाद जब मैं उनसे बात कर रही थी ना, तो जो बाहर का एरिया होता है ना, बात करते करते मैंने वो जो बुक थी ना वो वहाँ रख दी थी, ठीक है। ये मुझे क्लियरली नहीं याद कि मैंने वो बुक रखी थी नहीं रखी थी, बट I am assuming कि मैंने वो बुक वहाँ साइड में रख दी थी। जब वो चली गई ना तो I started feeling थोड़ा ठंड लगने लगी मुझे, तो मैं भी अंदर आ गई घर में। एंड फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स में मैंने बस अपना कॉफ़ी वॉफ़ी प्रिपेयर की। मीनवाइल हस्बैंड आ चुके थे और ना वहाँ पे ऑफिस टाइम्स ना फोर थर्टी फाइव ख़त्म हो जाते थे, तो फाइव फाइव फिफ्टीन तक he used to be back home. तो ये हुआ इंसिडेंट। उसके बाद मुझे पूरी नाइट में याद नहीं आया कि मैंने बुक छोड़ दी बाहर या वो बुक कहाँ है। मैं अपना बिज़ी हो गई थी और I was feeling very light that day कि जैसे मेरे माइंड से कुछ चीज़ ख़त्म हो गई, कुछ चीज़ मतलब जो मुझे परेशान कर रही थी वो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट डे मुझे याद आया कि मेरी बुक, मैं उनसे बात कर रही थी कहाँ है मेरी बुक, कहाँ है, मुझे वो बुक नहीं मिली, ठीक है। और उस दिन के बाद से मुझे ना ही तो मेरे उस घर में जो मेरा उस कंट्री में घर था कोई साउंड आया, कुछ नहीं आया। मैं उन आंटी से मिली, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगी कि फ्रीक्वेंटली, बस जैसे होते हैं ना कार में बैठ के हम जा रहे हैं, शी इज़ वाटरिंग प्लांट्स या कुछ भी वो कर रही हैं, तो वो बस इतना इंटरेक्शन कुछ होता था। उसके बाद से उन्होंने कभी मुझे वो प्यार से ऐसे देखा भी नहीं था, ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। तो एक दिन मेरे दिमाग में आया कि मैं उनसे मिल के आती हूँ। अब ये आगे की स्टोरी ना मैं आपको सेकंड पार्ट में सुनाऊंगी क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, तो आगे की स्टोरी सेकंड पार्ट में सुनाऊंगी। अगर इस पर व्यूज़ अच्छे आए तभी सेकंड पार्ट बनाऊंगी। ओके, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आ थोड़ा सा आपको डर लगना शुरू हो गया तो इट्स ओके, क्योंकि Energies आर वेरी ब्यूटीफुल और वो हमें कभी नुकसान नहीं पहुंचाती हैं। इस बात को हमेशा गांठ बांध लो। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe. बहुत लंबी हो रही है वीडियो, इसलिए कर रही हूँ। Bye bye.